नमस्कार साथियों, एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel पर। और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं छात्रवृत्ति स्कीम्स के बारे में। लास्ट के वीडियो में हम बात कर चुके हैं कि कक्षा छः से आठ एससी कैंडिडेट के बारे में, कक्षा छः से आठ एसटी कैंडिडेट के बारे में और कक्षा छः से आठ में अध्ययनरत करने वाले ओबीसी के छात्र छात्राओं के लिए आवश्यक पात्रता एवं शर्तें। और साथ में हमने बात की थी कि किस दर से इनको छात्रवृत्ति प्राप्त होने वाली है। उसी क्रम में आज हम बात करने वाले हैं नौ से दस में अध्ययनरत अनुसूचित जाति अर्थात एससी के छात्र छात्राओं के लिए क्या आवश्यक पात्रता है और क्या आवश्यक शर्तें हैं। तो सबसे पहली जो शर्त है कि वह अनुसूचित जाति या एससी का छात्र होना चाहिए। दूसरी महत्वपूर्ण शर्त है कि वह जो छात्र है या जो छात्रा है राजकीय विद्यालय या राज्य सरकार अथवा माध्यमिक शिक्षा बोर्ड से मान्यता प्राप्त विद्यालय में नियमित रूप से रेगुलर अध्ययनरत होना चाहिए कक्षा नौ व दस में। तीसरी जो महत्वपूर्ण शर्त है कि उनके जो माता पिता हैं वो इनकम टैक्स पेयर नहीं होने चाहिए, अर्थात उनकी जो ढाई लाख से अधिक छात्रवृत्ति नहीं होनी चाहिए। इसके संबंध में आपको आय प्रमाण पत्र आपको जो संबंधित विद्यालय है उसमें उपलब्ध करवाना होगा। अगली जो शर्त है कि उस छात्र या छात्रा को केंद्रीय या राजकीय और सार्वजनिक या धार्मिक स्रोत से अध्ययनरत हेतु किसी भी प्रकार की जो ऑलरेडी छात्रवृत्ति है वो प्राप्त नहीं हो रही हो या किसी भी प्रकार का भत्ता ऑलरेडी नहीं मिल रहा हो। इसके अलावा जो छात्र या जो छात्रा है सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग द्वारा जो संचालित जो छात्रावास है, हॉस्टल है, उनमें नहीं रहता हो। अगली जो शर्त है कि वह जो छात्र है किसी भी कक्षा में अगर छात्र पढ़ता है तो उस कक्षा में उस छात्र को केवल एक वर्ष के लिए ही छात्रवृत्ति दी जाए दी जाएगी। यदि कोई छात्र उसी कक्षा में किसी कारणवश अर्थात फेल की स्थिति में या रिपीटर की स्थिति में उसी कक्षा में दूसरे वर्ष भी अध्ययनरत करता है तो वह छात्रवृत्ति हेतु पात्र नहीं माना जाएगा। इसके अलावा जो अगली जो पात्रता है कि राज्य सरकार के द्वारा जो संचालित स्वामी विवेकानंद जो मॉडल स्कूल है, जो अभी जो मॉडल स्कूल है स्वामी विवेकानंद, उनके जो छात्र छात्रा हैं उनको भी राजकीय विद्यालयों के विद्यार्थियों के अनुसार ही छात्रवृत्ति प्रदान की होगी। इसके अलावा जो नेक्स्ट और जो महत्वपूर्ण पात्रता है कक्ष जो केंद्र प्रवर्तित योजना अंतर्गत आधार ऑथेंटिकेशन अनिवार्य होगा। आपका जो भी पोर्टल है उस पर आपको आधार ऑथेंटिकेशन होना आवश्यक है और साथ में आपको छात्रवृत्ति का भुगतान प्राप्त करने के लिए आपका जो बैंक का जो खाता है वो आधार सीडेड होना चाहिए। अर्थात आपका जो बैंक का खाता है जिसमें आप छात्रवृत्ति प्राप्त करना चाहते हैं वह खाता आपका आपके आधार से लिंक होना आवश्यक है, तभी जाकर के आप छात्रवृत्ति का जो भुगतान है वो प्राप्त कर पाएंगे। तो इसके बाद में हम बात करते हैं कि किस दर से आपको छात्रवृत्ति प्राप्त होने वाली है। तो कक्षा व नौ दस में पढ़ने वाले जो छात्र हैं उनको वार्षिक रूप से छात्रवृत्ति डे स्कूल स्कॉलर अगर छात्र है तो साढ़े तीन हज़ार रुपये की छात्रवृत्ति प्राप्त होगी और हॉस्टलर है तो उनको सात हज़ार रुपये की छात्रवृत्ति यहाँ से प्राप्त होने वाली है। और ये जो आपका ऑनलाइन कार्य है तो ये साल गवर्नमेंट विद्यालयों के लिए शाला दर्पण पोर्टल के माध्यम से आप आवेदन करेंगे और अगर आप प्राइवेट स्कूल में हैं तो आपका जो पीएसपी जो पोर्टल।